हिंदुस्तान में इस बात का जिक्र लगातार होता है कि जिस ओर जवानी चलती है उस ओर ज़माना चलता है, और इसी में एक मौजूद शख्सियत इस वक्त पे हमारे साथ हैं। हमारे साथ हरीश चंद्र नड्डा हैं। भौगोलिक दृष्टि से अगर मैं उनका परिचय दूं तो यहाँ उनको हर कोई जानता है और उनके अपने नाम से जानता है, उनके अपने काम से जानता है। काम क्या-क्या है उस पर भी बात करेंगे और ये नाम धीरे-धीरे किस तरीके से यहाँ की राजनीति से ही नहीं बल्कि अगर आप यहाँ से बाहर भी जाएंगे तो आप उनके नाम को बहुत मौजूद पाएंगे, बहुत इस वक्त के हिसाब से बहुत ज़्यादा इनटू द पिक्चर पाएंगे, क्योंकि चुनाव भी आने वाले हैं, उस पर भी बात करेंगे और धीरे-धीरे पैन इंडिया भी आप उनकी प्रोफाइल को बढ़ता हुआ पाएंगे। तो एक-एक करके मैं उनसे सवाल पूछने शुरू करूंगा। सर बहुत बहुत स्वागत है Sports Yaari पर आपका।
आपका हिमाचल में स्वागत है सबसे पहले।
Thank you so much sir, आपने बुलाया, हम यहाँ पहुँचे और जो कार्यक्रम मैंने आज देखा, क्योंकि वो खेल से जुड़ा था तो मेरी रुचि और ज़्यादा बनी। राजनीति के लिहाज से ऑब्वियसली अलग-अलग तरह की बातें होती है, लेकिन जब खेल आ जाता है तो राजनीति थोड़ा पीछे छूटती है और हम सिर्फ खेल के बारे में बात करते हैं। आज जो हुआ सर, अ, लगातार चेतना की तरफ से हम ये भी देख रहे हैं कि युवाओं को मदद मिलती है और आप लगातार उसका एक, उसके एक ध्वजवाहक रहते हैं, आप लीड करते हैं उसे। मुझे थोड़ा सा ये बताइए, बीते कुछ महीने भर में ऑलमोस्ट हज़ार तक का एक नंबर होगा जिसमें हम देख रहे हैं कि युवक मंगल दल जो आप टच कर रहे हैं और इसके साथ साथ आप किट्स दे रहे हैं, आप उनको अलग-अलग तरह का सपोर्ट दे रहे हैं, रोज़गार से संबंधित एक जो योजना तक अप्रैल के महीने में, उससे पहले कोविड से जुड़ी सुविधाएं, आपका इस वक्त पे जो पूरा का पूरा फोकस है इसके बारे में थोड़ा सा बताइए सर, युवाओं के टुवर्ड्स।
अ, मैं चेतना संस्था से जुड़ा हुआ हूँ और चेतना संस्था एक बहुत ही पुरानी बिलासपुर की संस्था है। मैं उसको यूथ से कनेक्ट करने का एक कोशिश कर रहा हूँ। मेरी जब से पढ़ाई ख़त्म हुई है उसके बाद से जब से लॉकडाउन हटे हैं तब से जिस दिन से मेरे को अपॉर्चुनिटी मिली मैं उस दिन से एक कोशिश कर रहा हूँ कि किस तरीके से मैं यूथ से कनेक्ट कर सकूँ और उनकी हेल्प कर सकूँ। एक अच्छी फैमिली से होने के नाते, एक सक्षम बैकग्राउंड से आने के नाते, ये मैं मानता हूँ कि मेरे और मेरे जैसे जितने यूथ हैं जिनका एक फैमिली बैकग्राउंड अच्छा है या जो स्टेबल है अपनी लाइफ में, उनका एक कर्तव्य बनता है कि वो सोसाइटी में दूसरों के लिए क्या करते हैं, दूसरों के अपलिफ्टमेंट के लिए क्या करते हैं। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए बिलासपुर हमारा गृह ज़िला है, तो बिलासपुर से मैंने इन कामों की शुरुआत की है। आगे क्षमता मिलेगी तो मैं हिमाचल में और हिमाचल के बाहर भी जहाँ पे भी मैं अपना सहयोग दे पाऊँगा, मैं निरंतर उसके लिए प्रयास करता रहूँगा।
आपके साथ जो लेगेसी जोड़ी जाती है उसकी भी बहुत ज़्यादा चर्चा होती है और जब मैं लेगेसी के बारे में बात कर रहा हूँ तो मैं सिर्फ व्यक्तिगत तौर पर आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जयप्रकाश नड्डा जी की भी बात कर रहा हूँ। वो एक ऐसी चीज़ है जो आपसे कोई हटा नहीं सकता, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ, बार बार इस चीज़ की बात होती है राजनीति में भी, फिल्मों में भी, क्रिकेट में भी, खेल के अलग अलग हिस्सों में भी, जब आपके साथ जयप्रकाश नड्डा जी का नाम जुड़ता है तो आप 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 किस तरीके से प्रोत्साहित होते हैं और आप किस, क्योंकि आज जब मैं आपको सुन रहा था मुझे नहीं लग रहा था कि एक सत्ताईस साल का लड़का बोल रहा है। आपके जो विचार हैं, आपके जो थॉट्स हैं, वो आपकी उम्र से काफ़ी आगे के लग रहे थे और ऐसा लग रहा था कि आप आप उन सारी चीज़ों को समझते भी हैं जिन चीज़ों को आप बोल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको किसी ने एक स्क्रिप्ट दे दी है या आपने कुछ रट लिया है या आपने कुछ आंकड़े जो हैं वो गांठ बांध लिए हैं और उसको आप अलग अलग जगह पर दोहरा रहे हैं। आप जो कह रहे थे आप वो समझते हैं। इसके बारे में थोड़ा सा बताइए सर।
मैं जो भी यूथ के विषय हैं उनको मैं बहुत गहराइयों से उसके लिए मैं फ़ील करता हूँ और बहुत शिद्दत से मैं कोशिश करता हूँ कि मैं दिल से उन चीज़ों से जुड़ सकूँ। ये कोई किसी ने मेरे को फोर्स नहीं किया है, ना कोई ऐसा मैं अपने ऊपर ऐसा समझता हूँ कि ज़बरदस्ती मैं कुछ कर रहा हूँ। ये चीज़ें जो मैं दिल से महसूस करता हूँ कि स्पोर्ट्स को बढ़ाना चाहिए, हमारे को जो यूथ है उसको नशे से बचाना है। हमारे यहाँ हाल फ़िलहाल में एक इसकी समस्या आ रही है, तो लेकिन जो फैमिली बैकग्राउंड है और जो हमारी पार्टी है उसके जो संस्कार हैं, मैं बहुत डीपली अपने पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी और अपने फादर और आरएसएस के संस्कारों में, विचारों में बहुत विश्वास रखता हूँ और उन्हीं चीज़ों से मैं सीखते हुए किस तरीके से हम अपलिफ्टमेंट की बात करें, चाहे आपकी क्षमता कुछ भी हो, चाहे आप के पास कोई पॉलिटिकल पोजीशन हो नहीं हो, लेकिन फिर भी आप किस तरीके से सोसाइटी के लिए कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। पिताजी का बहुत अहम स्थान है भारत की राजनीति में और किस तरीके से मैं उनके उस स्थान में होने की वजह से सोसाइटी के लिए क्या कर सकता हूँ, मैं उस पर ध्यान देता हूँ कि उनका नाम मेरे साथ जुड़ा है तो मैं किस तरीके से पॉजिटिवली उनके मेरे साथ जुड़े होने की वजह से कैसे मैं और लोगों को बिलासपुर से जोड़ सकूँ और अपने जितने भी हमारे सक्षम साथी हैं उनको मैं बिलासपुर लाके कुछ ना कुछ कार्यक्रम उनके माध्यम से कर सकूँ। तो जैसे आपने एम्प्लॉयमेंट फेयर की बात की, तो सारे हमारे जो दिल्ली के बड़े कॉरपोरेट्स हैं जिनसे मेरा परिचय हुआ, जो मेरे से जुड़े क्योंकि वो जानते थे कि मैं इस परिवार से संबंध रखता हूँ, तो वो सभी लोगों को मैंने पॉजिटिवली रिक्वेस्ट किया और उन्होंने यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट फेयर में पार्टिसिपेट किया और हमने अनएम्प्लॉयमेंट के लिए काम किया। और उन्हीं में से जो स्पोर्ट्स में रुचि रखते थे उन्होंने मेरा इस कार्यक्रम में सहयोग किया, जिसमें हम पूरे के पूरे डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में Sports Kit एक एक गाँव तक बांटने का प्रयास कर रहे हैं।
अच्छा एक चीज़ और बताइए, अब क्योंकि आप बहुत ज़्यादा प्रासंगिक लगते हैं आज की राजनीति में, क्योंकि उसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि हम एक युवा देश है और युवा आज जब आपको सुन भी रहा था तो वहाँ पे जो नारे लगना, मैं देख रहा था आप भी बहुत इंजॉय करते हैं नारों को। कई बार मैंने देखा है कि नेता जो हैं, खास युवा नेता भी भावशून्य से रहते हैं, एक्सप्रेशनलेस रहते हैं, बहुत ज़्यादा कुछ आप उनके चेहरे पर देखते नहीं हो, लेकिन जब भी वंदे मातरम, भारत माता की जय, अलग अलग तरह के नारे लग रहे थे जो हम भारतीय जनता पार्टी से एसोसिएट भी करते हैं, तो आप, आप आपके चेहरे पे एक अलग तरह की उस वक्त पे खुशी थी। पर्सनल लेवल पे ऑब्वियसली आपने एलएलबी की पढ़ाई की हुई है, आपने लंदन में जाके भी उस, उसको मास्टर्स के रूप में बदला है, फिर आप यहाँ पर भी नोएडा में भी, सॉरी दिल्ली में भी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं। इसके इतर जो आपने ये समाज सेवा का काम चुना है, क्या इसका कोई प्रोफेशनल ऑल्टरनेटिव भी है? क्या आप इसको उस तरह से भी देख रहे हैं? क्योंकि जब कोई व्यक्तिगत तौर पर इस तरह की चीज़ें करता है, ठीक है, जयप्रकाश नड्डा जी ने भी शुरुआत आप कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि इसी तरीके से की थी। क्या प्रोफेशनल कैपेसिटी में आप राजनीति की दुनिया में उतरने का मन बना रहे हैं, या फिर ये सवाल मैंने बहुत जल्दी पूछ लिया है?
मैं एक पॉलिटिकली अवेयर सिटीज़न हूँ और मैं इस देश में विश्वास रखता हूँ। तभी जो मेरी भावनाएँ हैं नारों के माध्यम से, वंदे मातरम के माध्यम से आपको दिखती हैं और मैं राजनीति में बहुत दिलचस्पी रखता हूँ। और लेकिन जो हमारी पार्टी का डिसिप्लिन है, जो हमारी पार्टी के रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, मैं उसका आदर करता हूँ, सम्मान करता हूँ और बहुत रिस्पेक्टफुली उनको फॉलो करता हूँ। जब तक हमारे पिताजी आदरणीय नड्डा जी, जब तक वो एक अच्छे पॉलिटिकल पोजीशन में हैं और वो जब देश का आज एक अच्छे स्थान में नेतृत्व कर रहे हैं, तो मैं इनडायरेक्ट वे में सोशल वर्क के माध्यम से उनका सपोर्ट करता रहूँगा। कोई डायरेक्ट पॉलिटिक्स में अभी आने का कोई विचार नहीं है, लेकिन मैं आपको बिना किसी एक्टिव पॉलिटिक्स में आए आपको इनडायरेक्टली मैं हमेशा आपको इन्वॉल्व मिलूँगा। मैं बीजेपी का एक डेडिकेटेड कार्यकर्ता हूँ और जब भी पार्टी को आवश्यकता होएगी, एक यूथ के नाते, कार्यकर्ता के नाते, मैं हिमाचल हो, बिलासपुर हो, जहाँ पे भी आवश्यकता होगी, मैं पार्टी के लिए खड़ा रहूँगा। आने वाले हिमाचल के इलेक्शंस में मैं एक कैंडिडेट के नाते नहीं, बट एक कार्यकर्ता के नाते पूरे के पूरे बिलासपुर में, डिस्ट्रिक्ट में और हिमाचल में कहीं पे भी मेरे को अगर पार्टी के लिए काम करने का अवसर मिलेगा, मैं काम करता रहूँगा। और इस पार्टी के लिए हम इसमें बिलीव करते हैं, इसकी वैल्यूज़ में बिलीव करते हैं, तो अंत तक इस पार्टी के लिए जुड़े रहेंगे, चाहे प्रोफेशनली या एक्टिवली पॉलिटिक्स के माध्यम से आए या नहीं आए, वो इम्पोर्टेंट नहीं है, बट हम बिलीव करते हैं इसके आइडियोलॉजी में, इसके विचारों में, तो उसके लिए मैं एक पार्टी वर्कर के नाते पूरी सक्रियता से हमेशा पार्टी के लिए काम करता रहूँगा।
एक आखिरी एक दो सवाल आपसे ये कि आपके विजन में अभी क्या है? मतलब जैसा आपने कहा कि प्रोफेशनल कैपेसिटी में भी आप पॉलिटिक्स को नहीं देख रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि अगर पार्टी हाई कमान ने, जो कि ऑब्वियसली अगर ये चाहा कि आप इसी साल कॉन्टेस्ट कर लें, तो मेरे ख्याल से शायद आप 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 ना नहीं कहेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली जैसा आपने खुद कहा कि भाई अगर पार्टी की तरफ से आदेश आता है तो वो एक तरीके से सर माथे पर होगा। लेकिन आपका विजन, जैसा आप कह रहे हैं कि मैं लगातार काम करना चाहता हूँ, मैं एक्टिव पॉलिटिक्स में आऊँ ना आऊँ, आप मुझे किसी भी कैपेसिटी में काम करते हुए देखेंगे, समाज में देखेंगे, लोगों के बीच देखेंगे, लोगों में शायद युवा ज़्यादा हों, क्योंकि वहाँ पर आप, जैसा मैंने पहले भी कहा, बहुत प्रासंगिक भी लगते हैं वहाँ पर। तो आपका आपका विजन क्या है? आप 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 क्या कहना चाहते हैं? मैं सिर्फ बिलासपुर के लिहाज से नहीं पूछ रहा हूँ, हिमाचल के लिहाज से भी पूछ रहा हूँ कि क्योंकि आपने आज बहुत सारी चीज़ों को संबोधित किया, चाहे वो नशे की बात हो, इसके अलावा आज आपने अग्निवीरों को लेकर के बात की, आपने बहुत सारी बातें की हैं। क्या विजन है आपका?
मैं ये चाहता हूँ कि हमारा देश एक युवा देश है, तो मेरी जो विज़न है वो ये है कि मैं यूथ को थोड़ा सा अवेयर कर सकूँ। और हमारा यूथ कुछ तो बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, कुछ थोड़ा बैकग्राउंड में रहते हैं, कुछ सिर्फ ऑब्ज़र्व करते हैं। मेरा ये मानना है कि हम मोटिवेट करके, प्रेरित करके यूथ को आगे लाएं, यूथ पार्टिसिपेट करे, पॉलिटिक्स हो नहीं हो, लेकिन सोशल वर्क के माध्यम से, चाहे वो बुज़ुर्गों की सेवा करे, अपने इलाके में, गांव में काम करे, अपने एरिया में काम करे। मैंने जैसे अपने भाषण में भी कहा कि अगर आपने इस दुनिया में बर्थ लिया है तो ये आपकी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप सोसाइटी के लिए कुछ कंट्रीब्यूट करें। और मैं यही सब यूथ को बोलना चाहता हूँ कि अगर एक एक यूथ कुछ ना कुछ सोसाइटी के लिए कंट्रीब्यूट करे, चाहे आपकी जो भी क्षमता है, आप पढ़ाई में अच्छे हो तो किसी को हेल्प करिए, आप स्पोर्ट्स में अच्छे हो तो किसी को स्पोर्ट्स में हेल्प करिए, आप फाइनेंशियली स्टेबल हो तो किसी गरीब की मदद करिए। तो अगर पूरा यूथ इस दिशा में काम करे कि वो किसी ना किसी की हेल्प करे अपनी कैपेसिटी में, तो हम एक बहुत ही अच्छा भारत और एक उभरता हुआ इंडिया हम देख पाएंगे, जिसमें यूथ सबसे अहम भूमिका निभाएगा और सबसे आगे आएगा। और मैं खुद भी उसी चीज़ को ध्यान में रखता हूँ कि अगर मैं आज की डेट में सक्षम हूँ, अगर मैं एक अच्छे बैकग्राउंड से हूँ, तो मैं किस तरीके से उसका सदुपयोग यूथ के लिए कर सकूँ जो किसी चीज़ से वंचित हैं, या किसी जैसे स्पोर्ट्स की चीज़ें जिस तक नहीं पहुँच पा रही उस तक पहुँचाऊँ, जिसको कोविड में समस्या थी उसकी कोविड में हेल्प करी, जिसको बेरोज़गारी की समस्या थी उसकी रोज़गार के माध्यम से हेल्प करी। ऐसे अगर हर एक युवा किसी ना किसी वे में हेल्प करे तो हम आई थिंक सो मतलब इंडिया कैन डू ग्रेट, अगर सब इस माइंडसेट से काम करें। और यही मेरा विजन है। अभी आने वाले समय में हमारा एक, हम पूरे बिलासपुर में और हिमाचल में नशे के खिलाफ एक बड़ा कैंपेन चलाएंगे, चेतना संस्था, उसमें हम गवर्नमेंट का भी सहयोग लेंगे, जिसमें हर एक कॉलेज में, हर एक आईटीआई में, स्कूल्स में प्लस वन प्लस टू के स्टूडेंट्स को टच करेंगे और उनकी काउंसलिंग करेंगे ताकि वो इस चीज़ से बच सके। तो ये एक नेक्स्ट मेरा कार्यक्रम है जो अगस्त और सितंबर में मैं करूँगा। तो उसका अभी इस चीज़ का विज़न लेके कि एक ड्रग फ्री हिमाचल और ड्रग फ्री इंडिया की ओर हम देश को ले जा सकें। और ये Sports Kit का भी जो डिस्ट्रीब्यूशन था, ये भी ये था कि लोगों को हम नशे से दूर कर सकें। शाम को फ्री हैं तो अपना स्पोर्ट्स में ध्यान दें। तो हमने एक एक गाँव में जो पूरा डिस्ट्रिक्ट है उसमें हमने हमारे यहाँ युवक मंडल होते हैं। तो युवक मंडल में हमने ऑलमोस्ट 500 युवक मंडल्स को टच किया है, जिसमें हमने उनको volleyball, badminton, cricket, chess, carrom, football जैसे पाँच छः स्पोर्ट्स को मिक्स करके किट बनाई है, ताकि हमारी बहनें भी खेल सकें, बैडमिंटन खेलती हैं गर्ल्स, जो हमारे बॉयज़ हैं वो वॉलीबॉल, क्रिकेट खेलते हैं, जो थोड़े इंटेलेक्चुअल बच्चे हैं वो चेस खेलते हैं। तो सबको मैंने कवर करने की कोशिश की है। तो मेन इंटेंशन यही है कि ड्रग फ्री इंडिया रहे, ड्रग फ्री हिमाचल रहे, हम नशे से युवा को दूर रख सके, परिवारों को बचा सके, अपनी आने वाली जनरेशन को बचा सकें। और ऐसे ही माइंडसेट से कुछ पॉजिटिव कार्यक्रम लेके मैं यूथ के साथ आने वाले समय में और कनेक्ट करने का प्रयास करूँगा।
एक आखिरी सवाल आपसे ये कि मुझे थोड़ा सा ऐसा लगता है कि आप इस मामले में भी सौभाग्यशाली हैं कि आपने आदर्श नरेंद्र मोदी जी को कहा आज। मैं तो कहूँगा आपकी माता जी जो इतना बढ़िया काम कर रही हैं चेतना संस्था की तरफ से, मल्लिका जी, वो भी आपके लिए एक बहुत बड़ी आदर्श के रूप में हमेशा से रही। शायद शायद मोदी जी तो इनटू पिक्चर शायद 2014 के बाद आए होंगे, या एक देश के युवा का प्यार, या सिर्फ युवा ही क्यों, हर वर्ग का आदमी, हर उम्र का आदमी उनके साथ जुड़ना शुरू हुआ है। लेकिन चाहे जयप्रकाश नड्डा जी का सफ़र रहा हो, चाहे आपकी माता जी का, मल्लिका जी का चाहे जो सफ़र रहा हो, चाहे नरेंद्र मोदी जी का सफ़र रहा हो, आपकी ज़िंदगी में मतलब एक एक मोटिवेट होने के लिए ये काफ़ी सारे लोग रहे हैं। अमूमन तौर पर लोग थोड़े से खाली होते हैं इन हिस्सों में। थोड़ा सा मुझे इसके बारे में बताइए जाते जाते कि ये आपकी ज़िंदगी में कितना अहम रहा है, माता पिता पहले और फिर ऑब्वियसली एक वक्त पे नरेंद्र मोदी जी का आना।
ये जो हमारी फैमिली वैल्यूज़ हैं, तो हमारी, मेरे को लगता है मैं थर्ड या फोर थर्ड जनरेशन सोशल वर्कर हूँगा। हमारी एक यहाँ पे मेरी परदादी जी होती थी, वो वैद्य का एक दवाइयाँ बनाती थी और गांव वालों को दवाइयाँ फ्री में देती थी। तो अगर हम फैमिली की बात करें तो वहाँ से ये संस्कार शुरू हुए और मेरी मदर मल्लिका नड्डा जी ने विकलांगों के लिए काम करना शुरू किया। हिमाचल में जो इनको हम दिव्यांग बोलते हैं, जो थोड़े मेंटली चैलेंज्ड हैं, उनके लिए लोग उनको घरों में बंद कर देते थे, उनको कोई छूता नहीं था, उनको पागल ऐसा कहा जाता था। तो 20 साल पहले उन्होंने चेतना के माध्यम से उनके लिए काम करना शुरू किया और फिर उन्होंने उन बच्चों को स्पेशल ओलंपिक से जोड़ा और वो बच्चे जो अपने घर से बाहर नहीं जाते थे वो इंडिया से बाहर गए, चाइना गए, यूएस गए, यूरोप गए और अपने अपने कंट्री के लिए स्पेशल ओलंपिक्स में मेडल्स लेके आए। उनको फाइनेंशियल प्राइजेज़ मिले, कैश प्राइजेज़ मिले, उनका उनके घरों में नाम हुआ, फैमिली की इज़्ज़त बढ़ी। जिन दिव्यांगों को कोई छूता नहीं था उनको चेतना संस्था ने इतना आगे लाने का प्रयास किया। तो नेचुरली हम भी जब छोटे थे तो हम जो भी स्पेशल ओलंपिक्स के इवेंट्स होते थे उसमें एज वॉलंटियर्स पार्टिसिपेट करते थे। मैं स्पेशल ओलंपिक्स के डेलीगेशंस के साथ बहुत गेम्स के लिए गया। मैं अब्रॉड भी स्पेशल ओलंपिक्स के डेलीगेशंस के साथ ट्रैवल किया। किस तरीके से उन बच्चों का ध्यान रखना, उनके प्रति आपको एम्पथी होना, सिंपथी होना, तो ये चीज़ें जो हमारे को सिखाई गई, तो ये सारी चीज़ें मेरे को अपनी माता जी के माध्यम से मिली। चेतना संस्था उन्हीं का शुरू किया हुआ एक प्रयास था और मैंने भी अपने आप को उससे जोड़ा। और मेन मोटिवेटर सोशल वर्क के लिए वही हैं। वो अभी किसानों के लिए कुछ करना चाहती हैं, महिलाओं के लिए कुछ कर रही हैं, तो उसी दृष्टि में उनसे प्रेरणा लेते हुए मैंने यूथ को, यूथ से जुड़ने का प्रयास किया। तो मैं कह सकता हूँ कि बाकी लोग तो मोटिवेट करने वाले हैं, लेकिन मेन जो हमारे पीछे मोटिवेशन का मेरे पीछे कारण रहा है वो मेरी माता जी आदरणीय मल्लिका नड्डा जी रही हैं।
तो बस इसी के साथ मैं इस इंटरव्यू में से आपकी विदाई चाहूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा लगा आपका विज़न जानकर, बहुत अच्छा लगा आपके साथ ये मतलब एक तरीके से पूरा दिन ही बिता लिया है मैंने, शाम हो चुकी है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके जो सपने हैं ऑब्वियसली जिनको आपने यहाँ पर हमारे व्यूअर्स के सामने भी रखा है, वो सारे के सारे सच हों। और उम्मीद करता हूँ कि आपका जो भी सफ़र है, मैं नहीं कह रहा कि राजनीति के लिहाज से या समाज सेवी के लिहाज से भी, क्योंकि जैसा आपने बताया कि परिवार का एक इतिहास रहा है और एक लेगेसी रही है जिसे शायद आप आगे सक्सेसफुली ले जाएं, मेरी ऐसी उम्मीद है। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको यहाँ से आगे के लिए। Thank you.